आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं Channel 1 और मैं हूं मीर उमर। इस वक्त जैसा कि अभी आपको तस्वीर में नज़र आ रहा होगा, मेरे पीछे ये ब्रिज है जो कि कमरवारी एरिया में वाक़ है। Cement Bridge इस का नाम रखा गया है। और ये जो ब्रिज है एक बड़ी अजीब सी चीज़ के लिए मशहूर है। ये ब्रिज सबसे ज़्यादा माना जाता है suicides के लिए, यानी कि अगर हम पिछले दो सालों की अगर हम कैलकुलेशन देखें, रिपोर्ट्स देखें, उसके मुताबिक आपको पता चलेगा कि ये एक ऐसा मेन स्पॉट बन चुका है जहां पे सबसे ज़्यादा सुसाइड अटेम्प्ट्स हुए। हालांकि अगर हम पिछले दो तीन महीनों की बात करें, उन दो तीन महीनों में भी दो तीन बार यहाँ पे अटेम्प्ट्स हुए जिनको यहाँ के जो लोकल्स हैं उन्होंने बचाया। लेकिन कभी-कभी इस तरह के भी वाक़यात होते हैं जब लोकल्स भी है उनको बचा नहीं पाते। और कल इसी हवाले से एक रिपोर्ट सामने आई जिसमें कहा गया कि एक नामालूम शख्स ने इस पुल से जो है छलांग मारी है। और कल तकरीबन कहा जा सकता है पाँच बजे से जो एसडीआरएफ और रिवर पुलिस है वो ऑपरेशन जारी रखे हैं उस डेड बॉडी को अभी इस पानी से बाहर निकालने के लिए। हालांकि अगर अभी हम आ, सीज़न के हवाले से बात करें या जो अभी पानी के फ्लो के हवाले से अगर बात करें, ये वो टाइम है जब जो बर्फ़ है वो पिघलना शुरू होती है और उसकी वजह से जो पानी का फ्लो है वो बहुत तेज़ होता है। और इस टाइम अगर पानी की हाइट के भी हवाले से अगर बात करें वो भी अभी काफ़ी ऊपर है, जिसकी वजह से जो एसडीआरएफ है और रिवर पुलिस है जो इसको रिट्रीव करने की, बॉडी को फिश आउट करने की कोशिशें कल से लगातार कर रही है, लेकिन अभी तक जो है उसकी जो बॉडी है, डेड बॉडी है, अभी भी फिश आउट नहीं हुई है। हालांकि अगर हम जो सीसीटीवी यहाँ पे सीसीटीवी फुटेज के हवाले से बात करें तो उस पर यह मुकम्मल तौर पर डिफाइन नहीं हो पा रहा है क्या वो एक आ, मेल है या फीमेल है। लेकिन यहाँ जो इलाके पे लोग रहने वाले हैं उनका मानना है कि वो एक मेल था। और जो अगर हम जेके पुलिस की बात करें तो उनकी तरफ से जो है जो स्टेटमेंट ऑफिशियली सामने आया है, जब हमने उनके साथ फ़ोन पे बात की तो कहा गया कि वो फीमेल है। लेकिन अब दोनों सूरतों में इम्पोर्टेंट ये है कि कब तक उस डेड बॉडी को पानी से बाहर निकाला जाएगा। और एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो यहाँ पे खड़ा होता है, अगर कई सालों की ये बात है, कई सालों से ये जो ब्रिज है एक मौत का सबब बन चुका है, जहां पे जो लोग डिप्रेशन से शिकार होते हैं, हालात से मजबूर होते हैं, ऐसा क्यों है कि उनको लास्ट में एक ऑप्शन मिलता है, वो ये ब्रिज है जहां से वो अपनी ज़िंदगी का खात्मा करते हैं। जिम्मेदारी बनती है यहाँ की गवर्नमेंट की, यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन की, जिनसे कई दफ़ा यहाँ के आम आवाम ने भी गुजारिश की कि इस ब्रिज की फेंसिंग की जाए ताकि जो एक इम्पोर्टेंट जान है वो बच सकती है। जब इंसान किसी डिप्रेशन का शिकार होता है तो उसके पास एक ऑप्शन रहता है, वो है मौत का दामन पकड़ना। लेकिन हमारे पास एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से इतने कई सारे इकदामात हैं जहां से वो उस इंसानी जान को बचा सकते हैं और उसमें एक काउंसलिंग भी आती है। लेकिन बजाय काउंसलिंग के वो शख्स जो ज़िंदगी से परेशान होता है, मजबूर होता है अपनी हालात से, उसके पास एक ऑप्शन बचता है, वो ये ब्रिज है। अब ये एक आखिर में मैं आप सबसे भी गुजारिश करता हूं कि अगर कभी भी अगर आप इस पुल से गुजर रहे हैं या आपको ऐसा लगता है कि आप गाड़ी से ट्रैवल कर रहे हो और आपको किसी शख्स पे शक होता है कि वो इस पुल पे कुछ ज़्यादा वक्त स्पेंड कर रहा है, तो बराए रहम आप उस शख्स के पास जाएं, उससे पूछें वजह कि वो इस पुल पे खड़ा क्यों है। हो सकता है कि वो खुदकुशी करने के लिए आया हो, लेकिन अगर आपने वो कदम उठाया, हो सकता है कि उसकी ज़िंदगी बच सकती है। और साथ साथ एडमिनिस्ट्रेशन की भी जिम्मेदारी बनती है कि अगर srinagar के हर एक पुल पे फेंसिंग की गई है, क्या ऐसी वजह है जबकि ये पुल एक मौत की वजह बन चुकी है, क्यों इस पुल पे फेंसिंग नहीं की जा रही है? Channel 1 के लिए मीर उमर, srinagar.